नमस्ते दोस्तों, आज हम आत्महत्या के विचार, आत्महत्या के प्रयास और आत्महत्या के व्यवहार और आत्महत्या जैसे विभिन्न शब्दों के बीच के अंतरों को समझेंगे, जिनका उपयोग बार-बार किया जा रहा है, लेकिन हम में से बहुत कम लोग इन मतभेदों को जानते हैं। पहला, आत्महत्या का विचार केवल हमारे विचारों से संबंधित है। जब किसी को अपने आप को मारने का बार-बार विचार आता है तो वो विचार है। ये लक्षण तीव्र और गंभीर हो सकते हैं। कभी-कभी ये विचार इतने तीव्र और अक्सर होते हैं कि ये व्यक्ति द्वारा बेकाबू लगता है। दूसरा, आत्मघाती योजनाएँ। आत्महत्या की योजनाएँ महत्वपूर्ण हैं क्योंकि वे आत्मघाती व्यवहार की तुलना में आत्मघाती व्यवहार करने के लिए अधिक गंभीर जोखिम का संकेत देते हैं, जिसमें योजना शामिल नहीं होती है। गंभीर आत्महत्या की योजना में आत्महत्या के प्रयास के लिए पूर्व अभ्यास या तैयारी शामिल हो सकती है। तीसरा, आत्महत्या का प्रयास एक गैर घातक स्वनिर्देशित संभावित रूप से अनुचित व्यवहार के रूप में परिभाषित किया गया है, भले ही व्यवहार चोट के परिणाम स्वरूप नहीं हो, भले ही व्यवहार के परिणाम स्वरूप मरने का इरादा हो। चौथा, आत्महत्या को आत्मनिर्देशित घायल व्यवहार के कारण मौत के रूप में परिभाषित किया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप व्यवहार के परिणाम स्वरूप मरने का इरादा होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।